Hello friends, Welcome to our YouTube channel LifeX आप सबी का हमारे YouTube channel LifeX पर हादिक स्वागत है आज हम LifeX में आपके स्वास्थे के विशे में लेकर आए हैं एक बहुती खास उपाए जो बहुती असान है और आपके लिए काफी फाइदेमन साबित हो सकता है जी हाँ दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं कि रोज सुबह खाली पेट हल्दी वाला पानी पीने से हमारे शीर को क्या फाइदे मिल सकते हैं दोस्तों क्या आप जानते हैं कि सुबह खाली पेट हल्दी का पानी पीने से क्या होता है सेहत की हर प्रेशानी को दूर करने की क्षमता रखता है हल्दी वाला पानी जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना तो आएए हम इस विशे में विस्तारपूरवब बात करते हैं दोस्तों हल्दी जो बारतियर सोईगरों में ज्यादतर इस्तेमाल की जाती है हल्दी सिर्फ खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए ही उप्योगी नहीं है बलकि ये स्वास्ते के लिए भी काफी फाइदेमन मानी जाती है दोस्तों हल्दी को शुरू से ही सेट के लिए वर्दान के रूप में लिया जाता है इसे रोज लेने से हाजमा ठीक होने से लेकर जोडों तक का दर्द ठीक हो जाता है इसलिए यदि आप ये चमदकारिक फाइदे देने वाला हल्दी का पानी रोज लेते हैं तो आप कई सारी बिमारियों से बच सकते हैं इससे मिलने वाले फाइदे कुछ इस परकार से हैं श्रीर की सूजन कम करने के लिए फाइदे मन दोस्तों हमारे श्रीर में चाहिए कितनी भी सूजन क्यों ना हो हल्दी वाला पानी उसे कम करने की क्षमता रखता है तो इसलिए अगर आपके लीवर में या शीर के किसी भी अंदरूनी या बारी अंग में सूजन की समस्या है तो रोज सुबह हल्दी वाला पानी पीना शुरू कर दे देखते ही देखते कुछी दिनों में आपकी ये समस्या छूम अंतर हो जाएगी पाचन के लिए उपयोगी दोस्तों आज कल के खान पान, मसालेदार खाने, पास्टफोर्ट या बीजी शेडियोल के कारण हम ज्यादातर बदहस्मी के शिकार रहते हैं या पाचन समंदी कोई अन्ने समस्याओं से परभावित रहते हैं लेकिन दोस्तों हल्दी वाला पानी पाचन के लिए बहुत ही उपयोगी माना जाता है दरसल हल्दी वाला पानी पीने से पाचन ठीक रहता है और पाचन ठीक रहने से श्रीर में अतिरिक चर्बी जमा नहीं होती है इसलिए अगर आप भी पाचन समंदी समस्याओं से परभावित रहते हैं तो आपको हर रोज सुबह हल्दी वाला पानी पीना चाहिए इससे आपका पाचन भी ठीक रहेगा और आप खुद को फ्रेश भी महसूस कर पाएंगे दिमाग के लिए फाइदे मन दोस्तों कि आप जानते हैं कि हल्दी दिमाग के लिए बहुत अच्छी होती है जी हां ये हमारे रशोईगर में पाई जाने वाली हल्दी दिमाग के कई रोगों को ठीक करने की क्षमता रखती है अगर आपको या आपके किसी क्रीबी को भूलने की बिमारी जैसे डिमेंशिया, अल्जाइमर या दिमाग से जुड़ी कोई अन्ने समस्या है तो हम आपको बता दें कि हल्दी वाले पानी के नियमी सेवन से दिमाग से जुड़ी ये समस्यां कम की जा सकती है इसलिए दोस्तों रोज सुबह हल्दी वाला पानी पीना शुरू करें और अपने दिमाग को चुस्त और दुरुस्त बनाए रखें खून को साफ करता है हल्दी वाला पानी दोस्तों हल्दी को पानी में मिलाकर इसका सेवन करने से ये एक काड़े की तरह काम करता है इसे पीने से खून साफ होता है जिससे तवचा समद्धी सारी परिशानिया खत्म हो जाती है इसलिए दोस्तों रोज सुबह हल्दी वाला पानी पीना शुरू करें और अपने खून को साफ रखें कोलेस्टरोल के लिए फाइदे मन्द दोस्तों आज कल के खान पान और बीजी शेडियोल के कारण आप में से कई लोग कोलेस्टरोल की समस्या से परबावित होंगे इसलिए अब बाब बिल्कुल भी परशान ना हो क्योंकि ये आमध्स दिखने वाला हलदी वाला पानि इस समस्या को ठीक करने के भी काम आता है इसको लगातार पीते रहने से कुलेस्टरोल ठीक है जिससे दिल सबंधी बिमारिया नहीं लगती इसलिए दोस्तों हलदी वाले पानी को रोज-सुबह बीजिए और अपने कोलेस्ट्रोल लेवल को बढ़ने से रोकिए श्रीर को हमेशा बनाए जवान दोस्तों हल्दी वाला पानी श्रीर को हमेशा जवान रखने के लिए भी काम करता है गरम पानी में नीमबू, हल्दी पाउडर और शायद मिलाकर पीने से यह श्रीर की गंदगी को यूरिन के रास्ते बाहर निकालता है जिससे बुड़ापा दूर रहता है इसलिए दोस्तों आप भी रोज सुबह हल्दी वाला पानी पीजिए और खुद को हमेशा जवान बनाए रखिए तो चलिए दोस्तों अब हम आपको बताएंगे कि हल्दी वाला पानी कैसे बनाए इसके लिए जो हमें जरूरी समगरी चाहिए वो है आदा नीम्भू, एक चुथाई चमच हल्दी पाउडर, एक गिलास गर्म पानी दोस्तों पानी ज्यादा गर्म ना हो, आप चाहे तो हल्का गुन-गुना पानी भी ले सकते हैं और एक चमच शहद तो आईए दोस्तों अब हम जानते हैं कि हल्दी वाला पानी बनाने की और पीने की वीदी सबसे पहले एक गिलास में आदा निम्बू निचोड़े अब उसमें एक चुथाई चमच हल्दी डाले और उपर से गर्म पानी मिलाकर अच्छे से मिक्स कर ले इस मिश्रन में स्वाद अनुसार शहद मिलाए दोस्तों हल्दी कुछ समय बाद नीचे बैठ जाती है इसलिए पीने से पहले अच्छे से हिलाकर पीएं इस मिश्रन को सुबह खाली पेट पीएं और इसको पीने के एक गंटे बाद तक कुछ ना खाएं तभी आपको इसका बरपूर फाइदा मिल पाएगा दोस्तों इसके साथ ही हम आपको एक जरूरी बात भी बताना चाहेंगे यदि आप यह पानी पीना शुरू कर रहे हैं तो आप ध्यान रखें कि हल्दी गर्म होती है और कहीं यह आपको गर्मी ना कर दे इसलिए दोस्तों आप इसे लेते हुए और गर्म चीजों से एतियाद बढ़ते अन्यता आपके श्रीर में गर्मी का लेवल बढ़ सकता है और आपको स्वास्ते समंदी कई समस्या हो सकती है तो दोस्तों यह है हमारा आज का खास टोपिक जिसमें हमने आपको बताया कि अगर आप रोज सुबह खाली पेट हल्दी वाला पानी पिएंगे तो आप सेथ की कई परिशानियों को दूर कर सकते हैं अगर आप भी सेथ समंदीत इन समस्याँ से बेहत परिशान है और इनसे जल से जल छुटकारा पाना चाते हैं तो अब आपको और परिशान होने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि इस वीडियो में बताएगे यह मैत्तेपून जानकारी आपके लिए काफी वाइदेमन साबित हो सकती है तो दोस्तों अंत में हम आपको यही सला देंगे कि आप कल से ही सुबह खाली पेट हल्दी वाला पानी पीना शुरू कर दीजिए और स्वास्ते की कई परिशानियों को दूर कर खुद को स्वस्त और तंद्रूस्त बनाए रखे उमीद है आपके यह जानकारी पसंद आए होगी दोस्तों आपको हमारी यह वीडियो कैसी लगी इसके बारे में अपनी राई जरूर दे अगर आपको यह वीडियो फायदिमन लगे तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों से जुरूर शेयर करें क्योंकि आपका एक शेर किसे की जिन्दगी संभार सकता है लाइक और कमेंट करके इस वीडियो के बारे में अपना फीड़बैक भी दें और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सब्सक्राइब करना ना भोले कीप शेरिंग एंड कीप सपोर्टिंग अस हम आपको जल्दी मिलेंगे एक और ने वीडियो के साथ थैंक्स फूर वाचिंग